हेलो फ्रेंड्स, तो आज एक बार फिर हम लोग अपने चैनल GS 360 degree classes में उपस्थित हुए हैं और ये अगला सेट है जिसका जो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का है। ठीक है, तो चलिए ये आपका जान ही रहे हैं आप लोग, CTET, KVS, JTET या अदर टेट। ठीक है, अदर टेट्स जितने भी हैं उन सब के लिए ये फ्रूटफुल टॉपिक है। ठीक है, और ये सेट जो लग रहा है वो लगातार आप लोग का स्कोर इम्प्रूव करने में मदद करेगा और एग्जाम में अच्छा प्रोडक्टिविटी दे सकता है। चलिए तो बिना समय गंवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें बोल रहा है मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य क्या है? किसका? मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का। ठीक है, तो इसका बाल बालक के मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करना, हाँ है। कुसमायोजन का निराकरण करना, हाँ ये भी है। ठीक है, तो इसका आंसर आपका उपरोक्त में से दोनों हो जाएगा। ठीक है, देखिए निम्नांकित छात्र सात छात्रों के अंक इस प्रकार हैं। ठीक है, इसका माध्य क्या होगा? इसका माध्य 40 होगा। ठीक है, इसको आप लोग अपने से आप इस आ, निकाल के कोशिश करें। ठीक है, रुचि का संबंध है, रुचि का संबंध किससे है? अवधान से है। ठीक है, रुचि का संबंध अवधान से है। आप मतलब कोई भी इंटरेस्ट ले रहे हैं तो वो इंटरेस्ट किससे संबंधित है, तो आपका अवधारणा क्या है, आप कौन सा टॉपिक क्या, किस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है, उसी के अकॉर्डिंग आप किसी चीज़ में रुचि लेते हैं। ठीक है, आप अगर आप शिक्षक बनने जा रहे हैं तो यानी कि टीचिंग टीचिंग आपका हॉबी हो सकता है, आपका एम्बिशन हो सकता है, गोल हो सकता है। यानी कि टीचर बनने जा रहे हैं, यानी आपका रुचि किस में है, तो आपका रुचि किस में है, तो आपका टीचिंग में है। ठीक ठीक है, यानी कि आप टीचिंग करना चाहते हैं, इसीलिए आप आप ये आप CTET, KVS, JTET का आप एग्जाम देने जा रहे हैं। ठीक है, आगे क्या बोल रहा है, सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहते हैं? सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग को क्या कहते हैं? ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं हम लोग प्रेरणा, सीखने का स्थानांतरण, भाग्यनाशा, चिंता। तो इसका आंसर होगा सीखने का स्थानांतरण। ठीक है, आगे देखते हैं, अनुबंधन की प्रक्रिया में प्रथम सोपान निम्नांकित में से कौन सा है? ठीक है, अनुबंधन का प्रथम सोपान का निम्नांकित प्रक्रिया कौन सा है? ठीक है, तो आपका आपका उत्तेजना।
क्या है आपका? उत्तेजना। आगे देखिए, स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, उपयुक्त कथन किसका है, कौन बोला था ये? ठीक है, तो ये वुडवर्थ बोला था कि स्मृति, स्मृति मतलब सीखना, ठीक है, मन में याद करना या ये होगा आपका स्मृति, स्मृति यानी कि आपका स्मरण क्षमता, ठीक है, स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, ठीक है। तो ये आप कौन बोला था? वुडवर्थ बोला था कि जो आप आपका स्मृति में है, जो आपका दिमाग में है, वो उसका उपयोग आप सीधा उपयोग करेंगे, ठीक है, या वरना आप, आप किसी चीज़ को आपको सीखने की ज़रूरत पड़ती है। आगे क्या है आपका, जिस वक्र रेखा में प्रारंभ में सीखने की गति तीव्र होती है और बाद में यह क्रमशः मंद होती जाती है, उसे क्या बोलते हैं? ठीक है, इसको उन्नतोदर कन्वेक्स बोलते हैं, ठीक है, ये होता है, ये होता है, ठीक है, तो इसका हम लोग बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, उन्नतोदर कन्वेक्स, कन्वेक्स कर्व का बात कर रहे हैं, ठीक है। यानी वैयक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ है, वैयक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ है? देखिए, कोई दो व्यक्ति शारीरिक, मानसिक योग्यता और संवेगात्मक दशा में समान और एक जैसा नहीं हो, यानी कि उसका फिजिकल, मेंटल, आपका योग्यता यानी कि उसका, अ, एबिलिटी, आपका इमोशन, इस तरीका से जो, जो कुछ भी हो, यानी एक दूसरे से डिफरेंट हो, तो व्यक्तिगत भिन्नता आपका, इसका आंसर सेकंड हो गया आपका, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखें क्या है, अभिप्रेरण के लिए अक्सर, और कि, किसके लिए? अभिप्रेरण के लिए अक्सर शब्द प्रयोग किया जाता है, तो आवश्यकता, ठीक है, आवश्यकता। विद्यार्थियों में प्रत्यय विकास या निर्माण के लिए शिक्षक क्या करता है? प्रत्यय विकास या निर्माण के लिए शिक्षक क्या करता है? ठीक है, देखिए शिक्षक की शिक्षण विधि सरल से जटिल की ओर होना चाहिए, ठीक है, यानी कि आप जैसे मैथ पढ़ाते हैं ना, वन टू थ्री फोर, इसके बाद आप उसका कुछ फॉर्मूला में आते हैं, फिर आपका अरिथमेटिक होता है, फिर आपका ज्योमेट्री होता है, ठीक है, उसी तरीक़ा से आप क ख ग बढ़ते बढ़ते आप उसका एक वाक्य बनाते हैं, फिर सेंटेंस बनाना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, बड़ा बड़ा सेंटेंस बनाते हैं, फिर आप कॉन्सेप्ट देते हैं। तो देखिए यानी कि मतलब आप शिक्षण विधि सरल से जटिल की ओर जाना चाहिए, हाँ जाना चाहिए। शिक्षक को विद्यार्थी को व्यापक अनुभव का अवसर प्रदान करना चाहिए, डेफिनेटली करना चाहिए। शिक्षक को विद्यार्थी को निर्मित प्रत्ययों के अंतरण का अवसर देना चाहिए, हाँ देना चाहिए। तो इसका सभी आंसर होगा, ठीक है।
चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञातात्म-, ज्ञानात्मक पहलू है। चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है, ठीक है। ये कौन बोला था? तो रॉस ने बोला था। कौन? रॉस ने बोला था। तो ये आप लोग याद रखें कि चिंतन मानसिक, आ, चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पहलू है, कौन? रॉस बोला था। और यहाँ पे स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, कौन बोला था? वुडवर्थ ने बोला था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए इसमें क्या बोल रहा है आपका, कल्पना के विकास के लिए, ठीक है, क्या कल्पना के विकास के लिए क्या जरूरी है, ठीक है, ज्ञानेंद्रियों को प्रशिक्षित करना चाहिए, हाँ करना चाहिए। जैसे ज्ञानेंद्रिय आप लिखने के लिए, आप, आप पेन से लिखने के लिए आप अपना फिंगर को, उंगली को आप प्रशिक्षित कर रहे हैं। सुनने के लिए अपना स्मरण क्षमता जो है, आपका लिसनिंग पावर है, उस पर बढ़ाने, उसको विकास कर रहे हैं। रचनात्मक प्रवृत्ति के विकास पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है, यानी कुछ ना कुछ क्रिएटिव आपका हैबिट बन जाना चाहिए, ठीक है ना, यानी कि इसमें से उपयुक्त सभी क्रियाएं आपका सही हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी दशा या दशाएं ध्यान को आकर्षित करने की आंतरिक दशा नहीं है, ठीक है, कौन सी दशाएं ध्यान को आकर्षित करने की आंतरिक दशा नहीं है, ठीक है, तो उद्दीपन की स्थिति, इसका होगा आंसर उद्दीपन की स्थिति। संवेग की उत्पत्ति किससे होती है, ठीक है, संवेग की उत्पत्ति किससे होती है? मूल प्रवृत्तियों से। आपका मूल प्रवृत्ति क्या है, उसी से आपका इमोशन आपका आता है। जैसे आप कठोर दिल के हैं तो आप कुछ भी देखेंगे तो उसमें आपका इमोशन कम आएगा या नहीं आएगा, लेकिन आप ज़्यादा इमोशनल हैं, आपका जो प्रवृत्ति है, आपका एटीट्यूड है, वो बहुत ही इमोशनल टाइप से है, ठीक है ना। तो कोई भी चीज़ को देखेंगे आप जल्दी से इमोशन हो जाएंगे, ठीक है, इमोशनल हो जाइएगा, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है आपका कि गेट्स के अनुसार, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही क्या है, आपका सीखना है। अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही आपका सीखना है। जैसे जैसे आपका मैच्योरिटी बढ़ते चला जाएगा, आपका, अ, समझने का जो, अ, स्तर है वो बढ़ता चला जाएगा और आपका अनुभव बढ़ जैसे ही जैसे बढ़ेगा आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, अपने आप को प्रेम करने की प्रवृत्ति को क्या कहते हैं, ठीक है, अपने आप को प्रेम करने की प्रवृत्ति को क्या कहते हैं, ठीक है, नार्सी, नार्सिसिज्म की प्रवृत्ति, ये आप लोग याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, नार्सिसिज्म की प्रवृत्ति बोलते हैं।
मनुष्य की मनुष्य की बुद्धि आगे की पीढ़ियों में संक्रमित होती है। मनुष्य की बुद्धि आगे की पीढ़ियों में संक्रमित होती है, ठीक है। निम्नलिखित मतलब कि डैश का कार्य इन जन्मजात योग्यता के विकास के लिए उपयुक्त परिस्थितियों का निर्माण करना है। किसका है? तो ये वातावरण, ठीक है, वातावरण एडॉप्टेशन का मूल मतलब जो मेन फीचर होता है वो वातावरण होता है वहाँ का। देखिए, पूरे आवृत्ति पूरे आवृत्ति विवरण वितरण के प्रतिनिधित्व करने वाले मान को क्या कहा जाता है? बताइए। पूरे आवृत्ति वितरण, ठीक है, प्रतिनिधित्व करने वाले मान को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो इसको कहा जाता है आपका केंद्र केंद्रवर्ती प्रमाण का मान, केंद्रवर्ती प्रमाण का मान, यानी इसका आंसर सेकेंड होगा। निम्नांकित में कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभि अभिप्रेरित बच्चों के लिए नहीं है? अभिप्रेरित बच्चों के लिए नहीं है आंतरिक, ठीक है, यानी उसको अभिप्रेरणा नहीं दे सकता है, उसे आप मोटिवेट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसा क्या है इस, इसमें? वे हमेशा सफल होते हैं, ठीक है, वे हमेशा विशेष आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए नहीं है, यानी कि वो वो हमेशा सफल होते रहते हैं। आगे का क्या बोल रहा है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या पूछ रहा है? कथन सही नहीं है। देखिए, वंशानुक्रम माता पिता से संतान के गुणों का संचरण करता है, हाँ करता है। विकास प्राणी और उसके पर्यावरण की अंतरक्रिया का परिणाम है, डेफिनेटली ये भी होगा। आगे क्या बोल रहा है? वंशानुक्रम, वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात विशेषताओं का शोधन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। माता पिता की शारीरिक और मानसिक विशेषताओं का संतानों में संचरित होना वंशानुक्रम है, हाँ ये भी है। तो इसका आंसर आपका नहीं पूछा है तो आपका आपका थ्री हो जाएगा, ठीक है। आगे बताएं, साहचर्य का नियम क्या कहता है? ठीक है, क्या साहचर्य का नियम क्या कहता है? समानता का नियम, वैसन वैषम्य का नियम, समीपता का नियम, यानी उपरोक्त सभी होगा इसमें से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सामान्य से विशेष की तर्क की प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति पद्धति में है? सामान्य से विशेष, याद रखिए, सामान्य से विशेष हमेशा विशेष से सामान्य नहीं, सामान्य से विशेष होता है, ठीक है।
तो इसका क्या है आपका निगमनात्मक, ठीक है, निगमनात्मक क्रिया प्रक्रिया है ये, ठीक है, निगम निगमनात्मक। आगे क्या पूछ रहा है, बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? बाल्यावस्था का प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? तो समाहु समा सामूहिकता का भावना है, पर निर्भरता नहीं, धार्मिकता नहीं, क्योंकि वो तो हमेशा खेलने में व्यस्त रहेंगे, अनुकरण, ठीक है, अनुकरण की प्रवृत्ति का अभाव, ठीक है, तो इसका आपका सामूहिकता का भावना, यानी बाल्यावस्था में जब भी बच्चे होते हैं उन उनमें सामूहिकता, बच्चों के साथ जा जाकर खेलते हैं, ये सब आप लोग ध्यान में रखेंगे। किशोरावस्था में संवेगों को संवेगों की तीव्रता किस प्रकार प्रकट होती है? ठीक है, किशोरावस्था में जो इमोशन है वो तीव की जो इमोशंस की जो इंटेंसिटी हो किस प्रकार प्रकट होती है? ठीक है, देखिए प्रतिकूल पारिवारिक संबंध से, हाँ डेफिनेटली है, व्यवसाय की समस्या ये भी है, नई परिस्थिति का समायोजन, ठीक है, क्योंकि बच्चे जब बाल्यावस्था से किशोरावस्था में आते हैं तो नई परिस्थिति उन लोगों के सामने आती है, शारीरिक, मानसिक या सामाजिक, ठीक है, उस तरीके से। व्यवसाय की समस्या, व्यवसाय की समस्याएँ भी किशोरावस्था को प्रभावित करता है। आपके घर में क्या व्यवसाय है, कैसे है, आपके पेरेंट्स क्या करते हैं, उस पर भी ये डिपेंड करता है, ठीक है। आगे क्या है, प्रतिकूल पारिवारिक संबंध, यानी आपके घर में झगड़ा झंझट अगर होता रहता है तो उसका प्रभाव बच्चों पे पड़ता है, ठीक है। उसी तरीके से आपके घर में कितना मैच्योरिटी है, कितना आ, मतलब पारिवारिक संबंध अच्छा है, तो उसका भी आपका संबंध इस पर पड़ता है। तो इसका आंसर होगा आपका फोर, ठीक है। देखिए 140 से अधिक बुद्धि लब्धि यानी आईक्यू को वाले बच्चे किस श्रेणी में रखेंगे? ठीक है, मतलब 140 से ज़्यादा है, ठीक है, तो क्या होगा आपका प्रतिभाशाली। अगर पिछले लेक्चर में जो इसका आईक्यू कैसे निकाला जाता है वो भी आपको बताया गया है, ठीक है, यानी कि याद रखिएगा नीचे क्या होता है आपका वास्तविक उम्र इंटू हंड्रेड, और जो ऊपर में होता है आपका कि जिससे कंपेयर करना है, यानी कि तत्कालिक उम्र बोलिए या उसका ज्ञान को बोलिए, ठीक है, यानी कि पाँच साल का पाँच साल का बच्चा है और दस साल के बच्चा का अगर ज्ञान को कर रहा है तो देखिए बीस यानी आपका दो सौ हो गया, ठीक है, यानी कि कौन होगा प्रतिभाशाली हो गया, ठीक है। उस तरीके से आप लोग इसको करें।
देखिए क्या बोल रहा है आपका, सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। क्या है? सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। ठीक है, ये कथन कौन दिया था बताइए? क्रो एंड क्रो ने ये कथन दिया था। सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है, कौन बोला था? Crow and crow. प्रयास और भूल, प्रयास और भूल सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? ठीक है, ये थॉर्नडाइक है। कौन है? थॉर्नडाइक है। सीखने के पठार, सीखने के पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए? क्या नहीं करना चाहिए चलिए बताइए। यानी उसे दंडित नहीं करना चाहिए। क्या है? उसे दंडित नहीं करना चाहिए। आगे क्या है आपका कि बालक एक ऐसी पुस्तक है, ठीक है, ये कथन कौन बोला था? बालक एक ऐसी पुस्तक है जिसका शिक्षक को अधोपांत अध्याय करना चाहिए। ठीक है, यानी हर एक चीज उसे बताना चाहिए, उसका ऐसा अध्याय मतलब एक बच्चे को एक अध्याय के रूप में बना देना चाहिए। ये कौन बोला था? ठीक है, तो ये रूसो बोला था। कौन बोला था? ये रूसो बोला था। आगे का क्या है आपका? देखिए लास्ट क्वेश्चन आपका ये बोलता है, देखिए बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान क्या है? ठीक है, मुख्य स्थान किसका है? अध्यापक का, प्रशा-, प्रशासक का, अभिभावक का या बालक का? तो इसका आपका आंसर होगा बालक का, क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान तो बालक ही होगा। जब बालक है तो ये क्या है आपका अभिभावक हो गया, अध्यापक हो गया, प्रशासक हो गया, ये सब सेकेंडरी मेथड अपनाते हैं। ठीक है, तो इस तरीका से हम लोग देखिए बहुत ही कम समय में थर्टी क्वेश्चन कर लिए। ठीक है, ये thirty question quick revision series है, फ्री लेक्चर सीरीज का हम लोग कह सकते हैं क्विक रिवीजन सीरीज है। तो ये क्विक रिवीजन में हम लोग जल्दी से जल्दी करके थर्टी क्वेश्चन सॉल्व किए, क्योंकि देखिए आपका सिक्सटीन से शायद आपका ctet का एग्जाम है, साथ ही साथ अब KVS का भी एग्जाम आने वाला है। तो practice set को उतना ही महत्व देना चाहिए practice set को जितना कि आपका एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो, और ज़्यादा से ज़्यादा एलिमिनेशन या किसी भी तरीके से डायरेक्ट इनडायरेक्ट से आपका क्वेश्चन आपका एग्जाम के हॉल में आपका अटेम्प्ट हो सके। ठीक है, तो चलिए हम लोग यहाँ पे इसी को तीस क्वेश्चन के साथ इसको ख़त्म करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। फिर हम लोग नेक्स्ट आपका टेस्ट सीरीज लेकर, सेट का अगला सेट लेकर हम लोग फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।